पिछली वीडियो में पढ़ा था बोर्स इफेक्ट और हेल्डेन इफेक्ट, यानी सिग्मोइड कर्व के बारे में। अब इसका हम आगे का थोड़ा और पढ़ते हैं। अब इसमें क्या होता है कि जो बाइंडिंग होती है ऑक्सीजन की हीमोग्लोबिन के साथ में, वो प्राइमली रिलेटेड होती है पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन पे, यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन। हमने कहा था ना कि ऑक्सीजन जब कंबाइन होगा हीमोग्लोबिन के साथ में तो बहुत सारी कंडीशंस होती है। कार्बन डाइऑक्साइड का देखते हैं प्रेशर, टेम्परेचर देखते हैं, एच प्लस देखते हैं, ऑक्सीजन देखते हैं। इनमें से अगर हमें एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट जो मतलब वो है टिक करने के लिए अगर ऑप्शन है तो वो है कि पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का डिपेंड करता है। सबसे पहला कि जो हीमोग्लोबिन जब बाइंड करेगा ऑक्सीजन के साथ में तो सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो पार्शियल प्रेशर है ऑक्सीजन का, इस पर ही डिपेंड करेगा। अब दो तीन और चीज़ें हैं कि अगर हमारा डीपीजी या two two three bis di bis phosphate glycolate की कंडीशन में क्या होगा, राइट शिफ्ट होगा, लेफ्ट शिफ्ट होगा, एच बी एफ के केस में क्या होगा, मायोब्ले मायोग्लोबिन के केस में क्या होगा। तो जो हमारा टू थ्री बिस फॉस्फेट ग्लाइकोलेट है या डी पी जी है, इसके केस में जो हमारा कर्व है वो हमारा बोर्स इफेक्ट दिखाएगा। बोर्स इफेक्ट किसको कहते हैं, राइट शिफ्ट होगा। कर्व कैसा होगा, राइट शिफ्ट होगा। और ये जो डी कैसा होगा, टू थ्री बिस फॉस्फेट ग्लाइकोलेट यानी कि डी पी जी जो है वो कर्व राइट शिफ्ट शो करेगा, यानी बोर्स इफेक्ट शो करेगा। और ये जो डी पी जी है वो कंबाइन होगा, बाइंड होगा बीटा चेन से। किससे, बहुत याद रखना, हीमोग्लोबिन की दो चेन होती है, हमने कहा था ना एक हीमोग्लोबिन से चार ऑक्सीजन और चार कार्बन डाइऑक्साइड कंबाइन हो सकती हैं, दो अल्फा दो बीटा चेन, तो यानी बीटा चेन से कंबाइन होगा डीपीजी हीमोग्लोबिन की। अब आता है एच बी एफ में दो अल्फा दो गामा, ये किसके लिए है भाई, एच बी एफ क्या है, ये इन्फेंट के लिए है। यहाँ पे ये कंडीशन किसके, इन्फेंट के लिए है, क्योंकि जो जो एडल्ट ह्यूमंस होता है उसमें क्या होता है, दो अल्फा चेन होती है और दो बीटा चेन होती है, पर यहाँ पे जो इन्फेंट में क्या होती है कि बीटा चेन नहीं होती, यानी दो अल्फा और दो गामा चेन होती है। ये हमारा लेफ्ट शिफ्ट शो करेगा। मायोग्लो मायोग्लोबिन के केस में क्या होगा, लेफ्ट शिफ्ट शो होगा, क्योंकि लेफ्ट शिफ्ट मायोग्लोबिन केस में भी लेफ्ट शिफ्ट शो करेगा, यानी कि two three D di phosphate gly glycerate या D P G curve right shift show करेगा। इसमें कंबाइन कैसे डी पी जी जो होगा वो बीटा चेन से कंबाइन होगा हीमोग्लोबिन की, क्योंकि हीमोग्लोबिन के पास दो अल्फा चेन और दो बीटा चेन होती है। और मायोग्लोबिन और एच बी एफ जो है ना वो हमें क्या शिफ्ट करके दिखाएंगे, लेफ्ट शिफ्ट दिखाएंगे, एसोसिएशन शो करेंगे। अब एक बार फिर से हम मतलब transport of gases जो है उसे अब हम थोड़ा और एक्सटेंड करके पढ़ते हैं। transport of gases में क्या है कि 23% हमने बताया था कि जो twenty twenty three twenty twenty three percent जो कार्बन डाइऑक्साइड ट्रांसपोर्ट होती है वो रेड ब्लड सेल करता है, आरबीसी करता है। इस कंडीशन में क्या होता है कि जो इस कंडीशन में हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होता है और कंबाइन होकर क्या बनाता है, कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन बनाता है, यानी कि ऐसे कहते हैं एच बी सी ओ टू कहते हैं। ये रिवर्सिबल प्रोसेस होता है। सत्तर परसेंट जो होता है वो बार बाई कार्बोनेट आयंस की फॉर्म में ट्रांसपोर्ट करता है। कौन करता है, प्लाज्मा करता है, बाई कार्बोनेट आयंस की फॉर्म में, S C O S C O three minus की फॉर्म में। सात परसेंट जो होता है वो डिजोल्व होता है प्लाज्मा की फॉर्म में होता है, ठीक है, प्लाज्मा की फॉर्म में इससे वो करता है। तो टोटल प्लाज्मा कितना कैरी करता है, सतहत्तर परसेंट, सेवेंटी सेवन परसेंट, पर सेवेंटी परसेंट बाइकार्बोनेट की फॉर्म में, सेवन परसेंट डिजोल्व प्लाज्मा की फॉर्म में।
तो ट्रांसपोर्ट ऑफ थ्रो प्लाज्मा 77%। अब दो चीज़ है transport of gases के अंदर, एक होता है कि लोडिंग होती है पहले, कोई भी कोई भी चीज़ निकाल रिलीज़ करने से पहले हमें लोड करना पड़ता है, उसके बाद फिर हम अनलोड करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ है कि लोडिंग देखते हैं, लोडिंग कैसे होती है। कार्बन जो लोडिंग होती है कार्बन डाइऑक्साइड की वो टिश्यूज़ में होती है लोडिंग। कार्बन डाइऑक्साइड की लोडिंग कहाँ होती है भाई, टिश्यू में होती है। जब कोई चीज़ लोड करोगे तभी तो अनलोड करोगे। तो सबसे पहले लोडिंग की बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड की, टिश्यू के अंदर होती है। ये हमारी टिश्यू है, टिश्यू है ये हमारी, ये हमारा क्या है, ग्लूकोज का फॉर्मूला है, C six H twelve O six glucose है। इसमें ग्लूकोज नहीं जा रहा है, ऑक्सीजन बढ़ रहा है भाई। सेवन परसेंट प्लाज्मा की फॉर्म में हो रहा है, सबने बताया था कि सेवन परसेंट प्लाज्मा की फॉर्म में होता है कार्बन डाइऑक्साइड का, सेवेंटी परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में होती है और ट्वेंटी थ्री परसेंट जो होती है वो कार्बन डाइऑक्साइड तो हीमोग्लोबिन की फॉर्म में होती है। अब हमने कहा कि जब एच बी ओ टू था, हमने देखा यहाँ पे क्या हो रहा है कि लोडिंग में बेसिकली क्या होगा ना, लोडिंग में देखो कोई भी चीज़ है कि जो हीमोग्लोबिन है ना, देखो कार ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन चाहता है कि भाई वो हीमोग्लोबिन के पास रहे, ऑक्सीजन चाहता है कि हीमोग्लोबिन के साथ ही बॉन्ड बना के रहे, हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइंड बना के रहे। पर जो कार्बन डाइऑक्साइड चाहता है कि मतलब वो हीमोग्लोबिन के साथ कंपाउंड बनाए, वो हीमोग्लोबिन के साथ कम कम कार्बन डाइऑक्साइड चाहता है कि वो हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइंड बनाए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे लोडिंग में ये होता है कि सारे जो हीमोग्लोबिन से कंबाइन है ना ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन की ब्रेकडाउन होती है। लोडिंग में क्या होता है, टूटता है। मान लो सबसे पहले था ट्वेंटी थ्री परसेंट ऑक्सीजन वाला यूज़ करते हैं हम, ट्वेंटी थ्री परसेंट ऑक्सीजन था आरबीसी में था, हमने कहा ऑक्सी हीमोग्लोबिन में है। हमने जब कार ये कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर आए तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की बॉन्ड टूट जाएगी। ये बॉन्ड ये ऐसी कंडीशन बना देता है तोड़ने के लिए, तो मजबूर होकर तोड़ना टूटता ही है बॉन्ड। जब ये कार्बन डाइऑक्साइड आएगा तो ये बॉन्ड टूट कर क्या बनेगा, यानी ऑक्सीजन तो भाई बाहर निकल गया, ऑक्सीजन क्या हुआ भाई बाहर निकल गया, कार्बन डाइऑक्साइड तेईस परसेंट वाला ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड पहले हम यूज़ करेंगे, यानी एच बी ओ टू था। जब ये बॉन्ड टूटा तो यहाँ पे पहले कार्बन डाइऑक्साइड आया, ये बॉन्ड टूट के ऑक्सीजन निकल गया बाहर, तो क्या बन गया H B C O two बन गया। यानी क्या बना ये कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन बन गया, यानी ऑक्सी हीमोग्लोबिन से कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन बन गया। और हमने सबसे पहला कौन सा यूज़ किया था, twenty three percent carbon dioxide जो ट्रांसपोर्ट करता है आर बी सी, उसका यूज़ किया था। अब ये बन गया कार्बन डाइऑक्साइड। अब हमने ये यूज़ किया सेवेंटी परसेंट वाला कार्बन डाइऑक्साइड जो बाई कार्बोनेट फॉर्म की में जो ट्रेवल होता है, इसको लेकर आए। ये इन्होंने वाटर के साथ कंबाइन किया। जब ये वाटर के साथ कंबाइन हुआ तो ये बना H two C O three बना। और ये H two C O three किस एंजाइम की प्रेजेंट में हुआ, Carbonic anhydrase की प्रेजेंस में होता है, क्योंकि ये Carbonic anhydrase ऐसा एंजाइम है जो रेट ऑफ रिएक्शन को बहुत टाइम्स इंक्रीज कर देता है, इसलिए यहाँ पे यूज़ हुआ। अब ये H two C O three को हम अगली रिएक्शन में यूज़ करेंगे। H two C O three था, इसमें हमने Carbonic anhydrase enzyme का यूज़ किया, ये टूट गया एच प्लस और S C O three minus में, क्योंकि H two C O three था तो एच प्लस निकल गया, हाइड्रोनियम आयन निकल गया और S C O three minus बन गया। इस कंडीशन में क्या होता है कि S C O three minus जो होता है वो बाहर की तरफ निकल जाता है। लोडिंग में क्या होता है कि आ, कार्बन डाइऑक्साइड की लोडिंग में जो टिश्यू के पास होती है इसमें एस सी ओ थ्री बाहर निकल जाता है।
अब ये एच बी ओ टू था, जब हमने इसको एच बी ओ टू को तोड़ दिया तो ये यहाँ पे एच प्लस था, फिर हम यहाँ पे एच बी ओ टू के साथ एच प्लस लेकर आएंगे तो एक नया कंपाउंड बनेगा, इसे हम कहेंगे H B B, H H B, H H B कहेंगे। इसको कहते हैं हीमोग्लोनिक एसिड। क्या होता है ये एच एच बी जो होता है वो हीमोग्लोनिक एसिड होता है और ये ऑक्सीजन बाहर की तरफ निकल जाएगा और इसकी वजह से क्लोरीन अंदर की तरफ एंटर करता है। जब ये क्लोरीन अंदर एंटर करता है इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं और हमबर्गर फिनोमिना कहते हैं। क्या कहते हैं, जब इस Unloading में क्या होता है, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड की क्लोरीन एंटर करता है अंदर में और जो हीमो वो एस सी ओ थ्री है वो बाहर की तरफ मूव करता है। जब क्लोरीन एंटर करता है अंदर की तरफ तो क्या होता है, इसे हम क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं इसी वजह से, और इसको कहते हैं हैमबर्गर फिनोमिना। अब ये क्लोरीन एंटर क्यों करता है अंदर, इसका रीज़न है, इसका रीज़न है कि मेंटेन करने के लिए, चार्ज मेंटेन करने के लिए एंटर करता है एक तो, एक होता है पोटेंशियल मेंटेन करने के लिए होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की पोटेंशियल को मेंटेन करने के लिए एंटर करता है ये। और यहाँ पे एक चीज़ है कि जो H B B, H H B जो है वो क्या है, हीमोग्लोनिक एसिड है, और एच बी ओ टू जो है ये बनाए, इसको हम कहते हैं यहाँ पे बफर की तरह काम करता है। बफर क्या होता है, पी एच मेंटेन करने का काम करता है। जो बफर होता है वो हमेशा पी एच मेंटेन करने का काम करता है। तो लोडिंग ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड में है क्या, हमने कहा था कि तेईस percent carbon dioxide red blood cell carry करता है, ट्रांसपोर्ट करता है सत्तर सत्तर परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड बाइकार्बोनेट की फॉर्म में, सेवन परसेंट प्लाज्मा। तो हमने ट्वेंटी थ्री परसेंट वाला को यूज़ किया। इसमें क्या होता है कि जो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का कंबाइन होता है उसमें हीमोग्लोबिन को अलग करते हैं बस, कार्बन डाइऑक्साइड टिश्यू में। अब यहाँ पे ये टूट गया, कार्बन डाइऑक्साइड आया, ये टूट गया, ऑक्सीजन बाहर की तरफ निकल गया, एच बी सी ओ टू बन गया, यानी ऑक्सी हीमोग्लोबिन से क्या बना, कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन बन गया। अब ये हम सेवेंटी परसेंट वाला कार्बन डाइऑक्साइड को वाटर के साथ कंबाइन कर देंगे। एंजाइम कौन सा यूज़ करेंगे, Carbonic anhydrase यूज़ करेंगे, जो बहुत ज़्यादा होता है रिएक्शन को फास्ट करने के लिए। तो इसमें क्या बना, ये एस टू सी ओ थ्री बना। फिर हम एस टू सी ओ थ्री को मतलब सेपरेट कर लेंगे, मतलब तोड़ देंगे Carbonic anhydrase फॉर्म में। हमने क्या है, एच प्लस बनाया, एच प्लस को हमने एस सी ओ थ्री में माइनस में कन्वर्ट कर दिया, एस सी ओ थ्री को हमने बाहर निकाल दिया प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। अब ये था कि जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन था इसको इस, इसको यहाँ पे जो एच प्लस था इसको हमने दिया हाइड्रोनियम आयन, हाइड्रोनियम आयन जब दिया तो बना क्लोरी एच एच बी बन गया। एच एच बी जो होता है वो क्या होता है, हीमोग्लोनिक एसिड होता है, और ऑक्सीजन बाहर की तरफ निकल जाएगा। और जब ये क्लोरीन एस सी ओ थ्री एंटर करेगा अंदर, क्लोरीन बाहर अंदर एंटर, क्लोरीन एस सी ओ थ्री बाहर निकलेगा, क्लोरीन अंदर एंटर करेगा, इसे हम क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं और हमबर्गर फिनोमिना कहते हैं। ये क्यों होता है, एंटर क्यों करता है, तो ये मेंटेन करता है चार्ज के लिए, मेंटेन करने के लिए एंटर करता है। दूसरा पोटेंशियल को मेंटेन करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की। एच बी ओ टू क्या होता है भाई, बफर की तरह काम करता है। किसकी तरह, एक्ट एज बफर की तरह काम करता है। बफर का काम क्या होता है, बफर का काम जो होता है वो मेंटेन करना होता है, पीएच मेंटेन करने के लिए होता है। इससे पहले हम अब Unloading से पहले हम थोड़ा Carbonic anhydrase enzyme के बारे में पढ़ा जो हमने इसमें पढ़ी थी, अब क्या है, Carbonic anhydrase enzyme जो होता है ना वो जिंक कंटेनिंग होता है। इसके अंदर क्या होता है, सबसे पहला पूछा एलिमेंट कौन सा प्रेजेंट होता है Carbonic anhydrase के अंदर, तो जिंक होता है प्रेजेंट, जिंक प्रेजेंट होता है। अब ये दूसरी चीज़ है कि Carbonic एनहाइड्रे anhydrase enzyme जो होता है वो कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, तो एक होता है रेड ब्लड सेल में प्रेजेंट होता है ये, और दूसरा बहुत कम ट्रेसेस में यानी स्मॉल अमाउंट में प्रेजेंट होता है, ये प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है। तो अगर लोकेशन पूछे कि हमारा Carbonic anhydrase enzyme कहाँ प्रेजेंट है, तो स्मॉल अमाउंट में जो प्रेजेंट होता है ये प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है और रेड ब्लड सेल में होता है। इसके अंदर कौन सा एलिमेंट पाया जाता है, तो जिंक पाया जाता है Carbonic anhydrase के अंदर। अब होता है हमारा अनलोडिंग ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड को देखते हैं। लोडिंग हमने कहाँ की थी, टिश्यू में लोडिंग हुई थी। अनलोडिंग कहाँ होगी कार्बन डाइऑक्साइड की, वो एल्वियोली में होगी। कहाँ होगी, एलोविली, एल्वियोली में होगी। हमने देखा था कि लोडिंग में क्या होता है कि जब लोडिंग हुआ था टिश्यू में कार्बन डाइऑक्साइड का, तो वहाँ पे एस सी ओ थ्री की जो अमाउंट थी वो बढ़ गई थी और क्लोरीन की मात्रा जो थी अमाउंट थी वो घट गई थी। अब यहाँ पे अनलोडिंग में क्या हुआ कार्बन डाइऑक्साइड के या एल्वियोली में जो होता है उसमें क्या होता है कि प्लाज्मा में एस सी ओ थ्री की जो वो है अमाउंट है वो घट जाएगा और क्लोरीन का जो अमाउंट है वो बढ़ जाएगा। ये हमारा एल्वियोली रहा, ये हमारा टिश्यू था इसमें, तो ये हमारा एल्वियोली है। इसमें अब इसमें क्या होगा कि जो यहाँ पे जो हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन की जो बॉन्ड टूटकर कार्बन डाइऑक्साइड ने खुद को ज्वाइन कर लिया था, खुद से बॉन्ड बना लिया था, वो यहाँ पे दोबारा से टूटेगा और दोबारा ऑक्सीजन कंबाइंड होगा। कुछ नहीं है, ये बस लोडिंग का पूरा उल्टा है कि उसमें क्या था कि एच बी ओ टू था, भाई एच बी ओ टू था, क्या था एच बी ओ टू था यहाँ पर, एच बी ओ टू जब कंबाइन हुआ था, एच बी ओ टू था, ये टूट कर कार्बन डाइऑक्साइड ने खुद को कंबाइन कर लिया था, बस इसको हम उल्टा कर देंगे तो ये दोबारा से वही रिएक्शन है, बस उल्टा करना है बस हमें। हम यहाँ पे देखा था कि हम यहाँ पे हम यहाँ से करते हैं, यानी एच बी सी ओ टू बन गया था कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि एच बी ओ टू को तोड़कर एच बी सी ओ टू बना था। अब ये एच बी सी ओ टू एक दूसरे को तो इसको तोड़कर फिर H B two H B O two दोबारा बन जाएगा, एच टू सी ओ थ्री बन जाएगा, H two C O three टूट कर कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर बनेगा, क्योंकि यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ने कंबाइन होकर एच टू सी ओ थ्री बनाया था carbonic anhydrase enzyme zinc containing enzyme के प्रेजेंट में। तो यहाँ पे दोबारा से कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बन जाएगा। हमने वहाँ पे क्या किया था, एच टू सी ओ थ्री को तोड़ा था एच प्लस और एच सी ओ थ्री माइनस में, और यहाँ पे क्या होगा एच टू सी ओ थ्री जो होगा वो मतलब दोबारा से H plus S C O minus में होगा। यहाँ पे हमने क्या देखा था कि जो एच सी ओ थ्री माइनस था वो बाहर की तरफ निकल रहा था मेम्ब्रेन से, पर यहाँ पे एच सी ओ थ्री माइनस जो है वापस मेम्ब्रेन के अंदर एंटर करेगा अनलोडिंग में। और हमने यहाँ पे देखा था क्लोरीन जो था वो लोडिंग में एंटर कर रहा था मेम्ब्रेन के अंदर, और इस कंडीशन में क्लोरीन बाहर की तरफ आ जाएगा। तो इसके इसको हम कहेंगे रिवर्स क्लोराइड शिफ्ट। वहाँ पे हम क्या कह रहे थे, जब क्लोरीन मेम्बर के मेम्ब्रेन के अंदर एंटर कर रहा था तो हम कह रहे थे क्लोराइड शिफ्ट और हैमबर्गर फिनोमिना कह रहे थे। इसको हम यहाँ पे कहेंगे क्लोराइड रिवर्स क्लोराइड शिफ्ट कहेंगे, पर इसको हम हैमबर्गर फिनोमिना नहीं कहेंगे। हैमबर्गर फिनोमिना किस केस में कहेंगे, हैमबर्गर फिनोमिना जो होता है वो हम लोडिंग ऑफ टिश्यू के केस में कहते हैं, लोडिंग ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड के केस में कहते हैं जो टिश्यू में होता है जहाँ पे क्लोरीन एंटर करता है मेम्ब्रेन के अंदर में, इसे हम क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं और हैमबर्गर फिनोमिना कहते हैं। पर जब एल्वियोली का केस आता है यानी कि अनलोडिंग होती है कार्बन डाइऑक्साइड की, यानी सारी रिएक्शन रिवर्स होती है, तब क्या होता है, क्लोरीन बाहर निकलता है मेम्ब्रेन से और एस सी ओ थ्री एंटर करता है मेम्ब्रेन के अंदर, तो इसको हम रिवर्स क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं, हैमबर्गर फिनोमिना इसको नहीं कहेंगे। अब ऐसे इस तरफ देखते हैं, हमें पता है कि यहाँ पे टिश्यू है, एक कंपाउंड ए है टिश्यू, टिश्यू से एच बी ओ टू बना भाई, एच बी ओ टू का डिसोसिएशन हो गया, यानी कि बोर्स इफेक्ट हो गया। राइट में शिफ्ट हो रहा था क्या होगा, बोर्स इफेक्ट होगा, क्योंकि हमने वहाँ पे देखा था। लेफ्ट में शिफ्ट होता है तो हेल्डेन इफेक्ट देखने को मिलता है हमें, क्योंकि एसोसिएशन होता है।